Hello everyone, welcome to exam orbit classes. आज है 24 मई और आज के इस सेशन में 24 मई से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। आशा कार्यकर्ताओं को मिला डब्ल्यू एच ओ की ओर से global health leaders award. Delhi में रोबोट बुझाएगा आग, फायरमैन की चुनौती होगी कम। तीरंदाजी विश्व कप में भारतीय पुरुष कंपाउंड टीम ने जीता स्वर्ण पदक। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री चुने गए एंथनी अल्बनीस। विवेक कुमार बने पीएम मोदी के निजी सचिव। भारतीय मूल के कारोबारी दूसरी बार चुने गए लंदन बरो ऑफ साउथवर्क के मेयर। भारत बांग्लादेश नेवी कॉर्पोरेट का चौथा संस्करण किया गया आयोजित। वर्ष 2022 में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक दावोस में हुई संपन्न। सऊदी अरब में कोरोना का कहर, भारत समेत 16 देशों की यात्रा पर लगाया बैन। मंकी मंकी पॉक्स से संक्रमित लोगों का रहना होगा रहना होगा क्वारंटाइन में, बेल्जियम में लागू हुआ नियम। अब डिस्कस कर लेते हैं कल की क्लास का quick revision. New development bank द्वारा भारत में पहला क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ खोले जाने की घोषणा की गई है? गुजरात में। किस राज्य सरकार ने राज्य के लोगों के लिए पहला जनसंपर्क कार्यक्रम लोक मिलनी योजना शुरू की है? पंजाब सरकार ने। किस देश ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप के साथ विश्व के पहले रहने योग्य ग्रह की खोज की योजना बनाई है? चाइना ने। किस शहर में मैडम तुसाद संग्रहालय शुरू करने की घोषणा की गई है? नोएडा में। चर्चा में रहा नवदूत क्या है? तो ये एक इंजन है। अमेजन पे और किस बैंक ने यूपीआई भुगतान के लिए समझौता किया है? आरबीएल बैंक ने। किस इंश्योरेंस कंपनी ने भारत का पहला dental health insurance plan launch किया है? PNB MetLife India insurance ने। भारत के उच्चतम न्यायालय ने चेक बाउंस के मामलों को शीघ्र निपटाने के लिए कितनी विशेष अदालतों के गठन का निर्देश दिया है? कुल 25। विजय शेखर शर्मा को अगले कितने वर्षों की अवधि के लिए पेटीएम के एमडी और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? 5 वर्षों के लिए। विगत 3 वर्षों से बंद किस एयरलाइन को हाल ही में नागर विमानन महानिदेशालय ने उड़ान संचालित करने की मंजूरी दी है? जेट एयरवेज को। तो फ्रेंड्स ये था कल का करंट अफेयर। अगर आप लोगों को डिटेल से जानना है तो कल की क्लास देख सकते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन।
भारत की 10 लाख आशा स्वयंसेवियों को किस संगठन की ओर से ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड से नवाजा गया है? डब्ल्यू एच ओ की तरफ से। आइए डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। यह सम्मान आशा स्वयंसेवियों को मातृत्व सेवा और बच्चों के लिए टीकाकरण के क्षेत्र में तथा भारत में सामुदायिक हेल्थ केयर को बेहतर करने में तनाव और टीबी के लिए इलाज और पोषण के साथ साफ सफाई व स्वस्थ जीवन को लेकर भी उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया गया है। साथ ही आपको बता दें कि मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता अथवा आशा वॉलंटियर भारतीय सरकार से समृद्ध हेल्थ केयर कर्मचारी होती हैं, जो ग्रामीण भारत में संपर्क का पहला बिंदु हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान महानिदेशक हैं डॉक्टर टेड्रोस अदनोम। साथ ही आपको बता दें कि doctor Tedros Adhanom W H O के महानिदेशक बनने वाले पहले अफ्रीकी हैं। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्रत्येक 3 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व श्रवण दिवस। आगे डिस्कस करेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन global centre for traditional medicine कहाँ बनेगा? तो इसे बनाया जाएगा गुजरात के जामनगर में। तमाकू छोड़ो ऐप हाल ही में किसने लॉन्च किया था? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इसे लॉन्च किया गया था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मंकी पॉक्स वायरस के लिए क्वारंटाइन सिस्टम शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो पहला देश बन गया है बेल्जियम। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में अन्य महत्वपूर्ण जानकारी। बेल्जियम ने मंकी पॉक्स से पीड़ित मरीजों के लिए 21 दिन का अनिवार्य क्वारंटीन शुरू किया है, जो ऐसा करने वाला पहला देश बन गया है। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने इस वायरस को लेकर गंभीरता दिखाते हुए विश्व के सभी देशों को सावधान रहने की हिदायत दी है। साथ ही आपको बता दें कि ब्रिटेन में 7 मई को पहली बार इस बीमारी के लक्षण एक मरीज में देखने को मिले थे, जिसने हाल ही में नाइजीरिया की यात्रा की थी। धीरे-धीरे यह बीमारी अब यूरोप और उत्तरी अमेरिका में भी फैल रही है। यह वायरस आमतौर पर अफ्रीका के कुछ हिस्सों में संक्रमित जंगली जानवरों में पाया गया था। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप 5 दुनिया का पहला latest current affair quick revision.
दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे कहाँ पर खोला गया है? गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर में। दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट द जेट किसने लॉन्च की है? तो इसे लॉन्च किया गया है संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। कोविड नाइन्टीन डीएनए वैक्सीन लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? भारत। ऊँटों के लिए दुनिया का पहला होटल कहाँ पर बनाया गया है? सऊदी अरब में। हवा से कार्बन निकालने वाला दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट कहाँ शुरू हो गया है? तो फ्रेंड्स ये शुरू हुआ है आइसलैंड में। अब डिस्कस कर लेते हैं बेल्जियम के बारे में। मैप में आप सभी बेल्जियम की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है बेल्जियम जो कि फ्रांस और जर्मनी के बीच में है। फ्रांस और जर्मनी से इसकी सीमा लग रही है और किस महाद्वीप में है? यूरोप महाद्वीप में है। आगे डिस्कस करेंगे बेल्जियम के बारे में। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है, जबकि मुद्रा यूरो है और वर्तमान में पीएम है Alexander De Croo. Next question देखेंगे, इंडियन नेवी और किस देश की नेवी के बीच कॉर्पेट का चौथा संस्करण आयोजित किया गया है? बांग्लादेश की नौसेना के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस अभ्यास के बारे में। कॉर्पेट का चौथा संस्करण 22 से 23 मई के बीच बंगाल की उत्तरी खाड़ी में किया गया है। इस सैन्य अभ्यास में भारतीय नौसेना के स्वदेशी युद्धपोत यानी कि आईएनएस कोरा और आईएनएस सुमेधा के साथ साथ बांग्लादेश नौसेना के युद्धपोत बीएनएस अली हैदर और बीएनएस अबू उबैदा ने भी भाग लिया है। अब डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स प्रमुख सैन्य अभ्यास जिनमें भारत भाग लेता है। गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? भारत और इंडोनेशिया के बीच। मित्र शक्ति युद्ध अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच होता है। शक्ति युद्ध अभ्यास में भाग लेते हैं भारत और फ्रांस। वज्र युद्ध अभ्यास होता है भारत और अमेरिका के बीच। एलिफेंट युद्ध अभ्यास होता है भारत मंगोलिया के बीच। एकुवेरिन युद्ध अभ्यास होता है भारत और मालदीव के बीच। सूर्य किरण एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है भारत और नेपाल के बीच। अजय वॉरियर भारत और इंग्लैंड, संप्रीति भारत बांग्लादेश तथा ओसी इंडेक्स में भाग लेते हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एंथनी अल्बनीस किस देश के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो ये बन गए हैं ऑस्ट्रेलिया के। फ्रेंड्स अब आप लोगों को यहाँ पर बता देते हैं कि इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है वर्तमान में? नेफ्ताली बेनेट है। जापान के प्रधानमंत्री कौन है? फूमियो किशिदा है। और फ्रांस की प्रधानमंत्री हाल ही में कौन बनी है? एलिसा पैथ बनी है, जो कि फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री चुनी गई हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट।
ऑस्ट्रेलिया के लेबर पार्टी के नेता एंथनी अल्बनीस ने देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। एंथनी अल्बनीस देश के इकतीसवें प्रधानमंत्री बने हैं। अब डिस्कस करेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में। मैप में आप सभी ऑस्ट्रेलिया की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, जबकि वर्तमान में प्रधानमंत्री बन गए हैं एंथनी अल्बनीस। माउंट कोजिअस्को किस महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। साथ ही आपको बता दें कि अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ये किस महाद्वीप में है, तो ये याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। डाउन्स घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं फ्रेंड्स? तो ये भी ऑस्ट्रेलिया में ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों के बीच किस देश ने अपने नागरिकों के भारत समेत 16 देशों में जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये प्रतिबंध लगाया गया है सऊदी अरब के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे सऊदी अरब के बारे में। मैप में आप सभी सऊदी अरब की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है सऊदी अरब। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, जबकि मुद्रा है सऊदी रियाल। सऊदी अरब ने कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों के बीच अपने नागरिकों के भारत समेत 16 देशों में जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। अन्य देशों में Lebanon, Syria, Turkey, Iran, Afghanistan, Yemen, Somalia, Ethiopia, Congo, Libya, Indonesia, Vietnam, Armenia, Belarus, Venezuela शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य सरकार ने आग बुझाने के लिए दो रोबोट अपनी टीम में शामिल किए हैं? तो ये शामिल किए गए हैं दिल्ली सरकार द्वारा। वर्तमान में दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है फ्रेंड्स? तो वो हैं अरविंद केजरीवाल। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। यूरोपीय देशों की तरह पहली बार राजधानी में अब रोबोट आग बुझाएंगे। केजरीवाल सरकार ने दिल्ली के दमकल विभाग के बेड़े में दो फायर फाइटर रोबोट शामिल किए हैं। इनकी मदद से आग बुझाने वाला दिल्ली देश का संभवतः पहला राज्य बन गया है। साथ ही आपको बता दें कि रिमोट से नियंत्रित होने वाला यह आग से लड़ने वाला रोबोट दिल्ली की तंग गलियों, गोदाम, बेसमेंट, जंगल की आग, फोर्सेबल एंट्री पॉइंट, अंडरग्राउंड या मानव जीवन के खतरे वाले इलाकों, तेल वह केमिकल टैंकर, फैक्ट्री जैसी जगहों पर आसानी से पहुंच जाएगा और सीढ़ियों पर चढ़कर वह शीशे तोड़कर आग बुझाने में सक्षम होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 2022 में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहाँ आयोजित की जा रही है? तो ये वार्षिक बैठक हो रही है दावोस यानी कि स्विट्जरलैंड में। जैसा कि आप सभी मैप में स्विट्जरलैंड की लोकेशन देख सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि जूरा पर्वत कहाँ पर है, तो याद रखेंगे ये स्विट्जरलैंड और फ्रांस की सीमा पर है जूरा पर्वत। डिस्कस कर लेते हैं इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। इस बैठक का प्राथमिक उद्देश्य दुनिया भर के मुद्दों और चुनौतियों जैसे वैश्विक महामारी, रूस यूक्रेन युद्ध, जलवायु परिवर्तन आदि का समाधान खोजना है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल पाँच दिन के इस सम्मेलन में भारतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व करेंगे। शिष्टमंडल में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी और छह राज्यों यानी कि मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना के मुख्यमंत्रियों तथा वरिष्ठ मंत्रीगण शामिल हैं। डिस्कस कर लेते हैं विश्व आर्थिक मंच के बारे में। यह एक गैर लाभकारी संस्थान है जिसकी स्थापना जनवरी 1971 में की गई थी। इसका मुख्यालय कोलगनी यानी कि स्विट्जरलैंड में है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं क्लाउस स्क्वाब। डिस्कस करेंगे आगे कि डब्ल्यू ई एफ द्वारा प्रकाशित प्रमुख रिपोर्ट कौन-कौन सी हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट, वैश्विक सूचना प्रौद्योगिकी रिपोर्ट, वैश्विक लैगिंग अंतराल रिपोर्ट, वैश्विक जोखिम रिपोर्ट। ये सब कौन जारी करता है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे ये सब रिपोर्टें जारी की जाती हैं विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस आई ए एफ, किस आई एफ एस अधिकारी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया पर्सनल सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं विवेक कुमार, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। वर्ष 2004 बैच के आईएफएस ऑफिसर विवेक कुमार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया पर्सनल सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। वे इससे पहले 2013-14 तक वह विदेश मंत्रालय में सेवारत रहे हैं। उन्होंने आईआईटी बॉम्बे से बीटेक की पढ़ाई की है। विवेक कुमार पीएम मोदी के निजी सचिव संजीव कुमार सिंघल की जगह लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तीरंदाजी विश्व कप 2022 के चरण टू का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये आयोजन शुरू हो गया है ग्वांगजू यानी कि दक्षिण कोरिया में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसी के बारे में।
तीरंदाजी विश्व कप 2022 के चरण टू का आयोजन दक्षिण कोरिया के ग्वांगझू में शुरू हुआ है। भारतीय पुरुष कंपाउंड टीम ने स्वर्ण पदक इसमें हाल ही में जीत लिया है। तीरंदाजी विश्व कप 2022, जिसे हुड्डई तीरंदाजी विश्व कप के रूप में भी जाना जाता है, विश्व तीरंदाजी द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय मूल के किस बिजनेसमैन को दूसरी बार लंदन बरो ऑफ साउथ वर्क का मेयर चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सुनील चोपड़ा, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जीके क्वेश्चंस वन लाइनर। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था वी एन राव द्वारा। ऑक्सीजन के ग्रहण एवं कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड के उत्सर्जन की मात्रा किसके ऊपर निर्भर करती है? हीमोग्लोबिन के ऊपर। किसके ऑक्सीकरण के द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को श्वसन कहा जाता है? ग्लूकोज। फेफड़ों में गैसों का आदान प्रदान किनके माध्यम से होता है? वायु कूपिकाओं के द्वारा। भील जनजाति में पेय पदार्थ हेतु किस वृक्ष या पौधों का पौधे का अधिक उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे महुआ का। कौन सा हिमनद नुब्रा घाटी में अवस्थित है? सियाचिन। माउंट पोपा ज्वालामुखी कहाँ पर है? तो ये है म्यांमार में। गबरी एक लोक नाट्य है जो आधारित है शिव भस्मासुर की कथा पर। कौन सी जनजाति भारत के बंगाल की खाड़ी के द्वीपों में रहती है? जावरा जनजाति। कल की क्लास में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार कौन सा है? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी परमवीर चक्र। निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? इंस्टाग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन था, विश्व का सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे भारत है। सुबह का तारा या भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी शुक्र। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने हाल ही में किस हिमालय शिखर पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने यूएई टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ था? तो फ्रेंड्स इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं Next class में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।